हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है best hosting provider for WordPress. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं एक ऐसे वेब Hosting Provider का जो WordPress hosting के लिए एकदम परफेक्ट रहने वाला है। ठीक है, उससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, जब भी आप एक वर्डप्रेस वेबसाइट बनाने के बारे में सोचते हो तो आपको डोमेन और होस्टिंग तो लेना ही होता है, ठीक है। ऐसे में आपको हमेशा एक WordPress hosting के बारे में सोचना चाहिए, ठीक है। और मैं भी यही करता हूं, इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मैं WordPress hosting कहां से लेता हूं, ठीक है, और ये क्यों एक बेस्ट वेब Hosting Provider है वर्डप्रेस के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले कहां से लेता हूं ये मैं आपको बताता हूं। WebSpaceKit, आपको गूगल पे सर्च करना है या फिर लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है, आप वहां से भी जा सकते हैं। अब यहां पर जो है, यहां पर आपको फर्स्ट साइट को ओपन कर लेना है। अब ये है WebSpaceKit की वेबसाइट, यहां से हम डोमेन और होस्टिंग परचेस कर सकते हैं। अब गाइस इनकी खास बात क्या है? इनकी खास बात है इनकी स्पीड, परफॉर्मेंस जो कि और अप टाइम, ठीक है। अब हम बात करें यहां पर स्पीड का। किसी भी वेबसाइट का स्पीड जो होना, मतलब स्पीड का अच्छा होना उस वेबसाइट की रैंकिंग को इफेक्ट करता है। गूगल को जो ऐसी वेबसाइट जिसकी स्पीड बहुत अच्छी हो वो गूगल को बहुत ज्यादा पसंद होता है और उन वेबसाइट्स को गूगल रैंक करता है। सिर्फ यही एक फैक्टर नहीं होता है, मोर देन 200 फैक्टर्स होते हैं, लेकिन स्पीड और वेबसाइट का रेस्पॉन्सिव होना ये गूगल का एक बहुत बड़ा एल्गोरिथम है जिसमें ये दोनों चीजों को फुलफिल करना बहुत जरूरी होता है। और ये जो कंपनी है ये हमारे स्पीड को फुलफिल करता है। रेस्पॉन्सिव बनाना आपके हाथ में है, लेकिन स्पीड की गारंटी कंपनी देती है हमें। अप टाइम, अप टाइम का मतलब ये होता है कि आपकी साइट कितने टाइम तक लाइव रहती है, ठीक है। तो अप टाइम यहां पर आपको मिल रहा है 99.9%। इससे क्या होगा, आपकी साइट जो है हमेशा लाइव रहेगी। और 99.9% इसलिए लिखा जाता है क्योंकि जब पूरे महीने में कभी भी ऐसा एक टाइम आता है जब सबसे कम ट्रैफिक होता है, उस टाइम पर मेंटेनेंस का काम करती है, पूरी दुनिया की हर होस्टिंग कंपनी करती है। तो इस वजह से इसको ऐसे लिखा जाता है। इसका मतलब ये नहीं होता है कि 99.9% का मतलब कभी ना कभी डाउन जाएगा, इसका बिल्कुल भी यह मतलब नहीं होता है, ठीक है गाइस। तो ये एक रीजन है। उसके बाद बात करते हैं कस्टमर सपोर्ट की। गाइस लिटरली कस्टमर सपोर्ट कमाल का है, क्योंकि मैंने बात की हुई है, मैंने चैट किया है, मैंने कॉल किया है, मैंने बात की है, इस वजह से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं, नहीं तो मैं आपको ये चीज सजेस्ट नहीं करता, ठीक है। जब तक मैं एक्सपीरियंस नहीं कर लेता हूं मैं कोई भी चीज बताता नहीं हूं। अब यहां पर हर प्लान में आपको फ्री डोमेन और फ्री एसएसएल मिल रहा है और फ्री डेली बैकअप मिल रहा है, ठीक है। फ्री डेली बैकअप्स एक ऐसी चीज है जो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है, क्योंकि अक्सर मैं बैकअप लेना भूल जाता हूं और साइट में चेंजेस करके फिर मुझे याद आता है कि यार मैंने तो बैकअप लिया नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं होस्टिंग ये वाला यूज करता हूं इसलिए मुझे फ्री बैकअप्स की टेंशन नहीं लेनी पड़ती और शायद इसी वजह से मैं रोज बैकअप लेना भूल भी जाता हूं, क्योंकि मुझे पता है होस्टिंग मेरे लिए काम कर रही है, ठीक है गाइस। तो यहां पर अगर आप डोमेन रजिस्टर करना चाहते हो तो सिंपली आप डोमेन रजिस्टर कर सकते हो, ट्रांसफर करना चाहते हो तो ट्रांसफर कर सकते हो, और यहाँ पर आपको प्लान्स में WordPress hosting और वेब होस्टिंग, तो हमें चाहिए WordPress hosting, तो हम क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर WordPress hosting में आप देख सकते हो यहाँ पर दो प्लान है, बेसिक और प्लस, आप कोई भी ले सकते हैं। बेसिक प्लान में बस ये है कि आप एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। फ्यूचर में अगर आपको दोबारा कोई वेबसाइट होस्ट करने की इच्छा हुई तो आपको अलग से होस्टिंग लेनी पड़ेगी, ठीक है। और ये जो प्लस प्लान है इसमें आपको unlimited website, unlimited storage, unlimited bandwidth सब कुछ मिलता है, आपकी जरूरत के हिसाब से आप ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको 100 से भी ज्यादा फ्री वर्डप्रेस थीम्स देखने को मिलेंगे। फ्री डोमेन तो है ही है, फ्री एसएल है ही है, डेली बैकअप्स की बात हमने कर ली, ई कॉमर्स इनेबल्ड रहेगा, फ्री माइग्रेशन। अगर आपका किसी दूसरे होस्टिंग कंपनी के साथ काम चल रहा है, मतलब आपका आपकी वेबसाइट वहां पर आप होस्टेड है और आप चाहते हो मूव करना यहां पर, ठीक है, तो ये आपको फ्री में माइग्रेट करके देंगे आपकी साइट को, मतलब वहां से आपकी साइट को उठा के यहाँ पर रख देंगे बिना किसी तरह के क्रैश, मतलब आपकी साइट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये करें उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होस्टिंग कंपनी खुद ले रही है, यानी कि WebSpaceKit खुद ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके आपका काम करके। डाटा सेंटर आपको सिंगापुर, इंडिया और जर्मनी में देखने को मिलेगा और टेन थाउजेंड का मंथली विजिट का गारंटी देते हैं और यहाँ पर आपको एक लाख मंथली विजिट की गारंटी मिलती है। गारंटी देना बहुत बड़ी बात है, उसके लिए गट्स चाहिए होते हैं और वो गट्स WebSpaceKit के पास है, ठीक है गाइस। तो ये चीज है और आपको यहाँ पे टेन बिजनेस ईमेल्स मिलेंगे और यहाँ पर आपको अनलिमिटेड बिजनेस ईमेल्स मिलेंगे। तो हमने सारी चीजें तो बात कर ली प्लान की, अब हम प्लान सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। हम बेसिक प्लान लेंगे अब फिलहाल के लिए इस वीडियो को बनाने के लिए, तो बेसिक प्लान पे मैंने क्लिक कर दिया। अगर आपके पास डोमेन नहीं है तो आप परचेस कर सकते हो, गेट माई फ्री डोमेन पर आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपका डोमेन किसी और रजिस्टर के साथ है, आप इसे यहाँ पर ट्रांसफर करना चाहते हो तो आप ये कर सकते हो। और आपने कहीं से और जगह जिससे आपने डोमेन ले लिया है और आप होस्टिंग यहाँ का लेना चाहते हो तो I will use my existing domain रखे अपना जो भी डोमेन है यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। तो अब मैं तो मेरे केस में डोमेन नहीं है तो मैं गेट माई फ्री डोमेन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे लिखूंगा अपना जो भी डोमेन मुझे चाहिए, गेट साइट डब्ल्यू और यहाँ पर डॉट इन लूंगा मैं और चेक पे क्लिक कर दूंगा और इससे मुझे पता चल जाएगा कि मेरा ये जो डोमेन है ये अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। तो गाइस अवेलेबल है और सिक्स नाइनटी एट रुपीज लिखा हुआ है, लेकिन ये हमारे लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, डरने की जरूरत नहीं है। सिक्स नाइनटी एट रुपीज को, सिक्स सेवेंटी एट रुपीज को देख के आपको डरना नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है। कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब हमें सेलेक्ट करना है कि हमें बारह महीने के लिए चाहिए, यानी कि एक साल, दो साल, तीन साल, कितने टाइम के लिए चाहिए, तो हम बारह महीने सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर वापस एक बार रीचेक कर रहा है, एक वेबसाइट, फिफ्टी जीबी स्टोरेज, ठीक है, एसएसडी स्टोरेज रहेगा, फ्री डोमेन, फ्री एसएल और ऑटोमेटिक मैलवेयर स्कैन, ठीक है। अब हमारा जो टोटल कॉस्टिंग रहती है वो थ्री फाइव डबल एट रहेगी। तो अब हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको पे करना होगा और पे करते वक्त आपको अकाउंट भी क्रिएट करना होगा, ठीक है। अकाउंट क्रिएट करते वक्त आपको अपना नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये सारी चीजें डालनी होगी और पिन कोड, एड्रेस वगैरह आपको डालना होगा, ठीक है। हालांकि एड्रेस वगैरह का इतना मैटर नहीं करता, लेकिन फिर भी एड्रेस वगैरह आपको एंटर करना होगा। फुल एड्रेस एकदम प्रॉपर आधार कार्ड वाला एड्रेस डालने की जरूरत नहीं है आपको, सिंपली आप जो भी आपका एरिया है, सिटी वगैरह एंटर करके आप आगे बढ़ सकते हो। और उसके बाद आपको पे करना पड़ेगा, आप जैसे भी पे करना कर चाहते हो कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड सब कुछ आप यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर डॉलर में नहीं है, आईएनआर में। ये एक बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको इंडियन रुपी में आप पे कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक ऑप्शन है, हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे और अब हम सीधे परचेस करने के बाद आगे मिलेंगे। ओके गाइस, तो हमने पेमेंट कर दिया है। पेमेंट करने के बाद ये डैशबोर्ड ओपन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास एक सर्विस है जो कि हमने वेब होस्टिंग परचेस की है यहाँ पे, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा डोमेन है। आ, मैंने लास्ट मोमेंट में अपना प्लान चेंज कर दिया था, get site W P dot com ले लिया मैंने, डॉट इन को छोड़ के, ठीक है। तो अब इसके बाद यहाँ पे ये कुछ इस तरीके का हमारा डैशबोर्ड रहेगा WebSpaceKit का। अब हम आगे देखेंगे सी पैनल और ये सारी चीजें हम यहाँ पे देखेंगे। हमको अपने सर्विसेज पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब सबसे पहले तो हम एक बार वेबसाइट को ओपन करके देखेंगे। हमारी वेबसाइट कुछ इस तरीके से बनी हुई है। तो ये रही हमारी वेबसाइट, ठीक है। हमारी वेबसाइट पे हमने ये थीम इंस्टॉल कर दिया था, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारी वेबसाइट अभी शो हो रही है। तो अब यहाँ पे ये हमारी वेबसाइट की तो हमने बात कर ली। आप करें, आप क्या करेंगे, हम यहाँ देख सकते हो एड ऑन डोमेन्स। अगर आपको कोई डोमेन वगैरह एड ऑन करना है, मतलब अगर आप कोई दूसरा डोमेन भी इसके साथ ऐड करना चाहते हो तो आप वो कर सकते हो। आपको अगर अपग्रेड करना है, मतलब आपका जो प्लान है उसको आपको अपग्रेड करना है तो आप वो भी कर सकते हो। ईमेल अकाउंट्स वगैरह क्रिएट करना है तो यहाँ पर आपको ईमेल अकाउंट्स का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ से अपना प्रोफेशनल ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि ये है admin at the rate get site W P dot com. इस तरीके का आप प्रोफेशनल ईमेल अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। फाइल मैनेजर, अगर आपको कोई फाइल अपलोड करना है अपने साइट पे तो यहाँ से आप अपलोड कर सकते हो। हालांकि उसकी जरूरत नहीं है, हम अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड से कर सकते हैं सारी चीजें। तो वर्डप्रेस डैशबोर्ड भी मैं आपको लॉगिन करके दिखाऊंगा, ठीक है। और जेट बैकअप्स वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सी पैनल, अब हम मेन चीज जाएंगे सी पैनल। यहाँ पर सी पैनल भी आप वहीं से एक्सेस कर सकते हो, आपको अलग से लॉगिन करने की जरूरत नहीं। अगर आप लॉगिन करना चाहते हो तो आपके मेल पे सब कुछ आ जाता है कंप्लीट। जैसे आप परचेस करते हो वर्डप्रेस पे लॉगिन करने के सारा लॉगिन क्रेडेंशियल्स आपको वहां पे मिल जाएंगे, सी पैनल के लॉगिन क्रेडेंशियल्स मिल जाएंगे, ये सब कुछ आपको जो है आपके मेल पे मिल जाएगा। लेकिन हम डायरेक्टली यहां से भी जा सकते हैं, ठीक है। अब ये हो गया सी पैनल। अब सी पैनल के अंदर अगर आपको एसएसएल सर्टिफिकेट वगैरह एक्टिवेट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर आना है। मेरा सब कुछ एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। आपको यहाँ पे आना है सी पैनल में और यहाँ पर एसएसएल टीएलएस विजार्ड मिल जाता है, ठीक है। तो आपको सिंपली यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सारा का सारा सेलेक्ट कर लेना, जितना भी यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल रहे हैं सबको सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद रन ऑटो एसएसएल आपको क्लिक कर देना, मतलब कंटिन्यू पे क्लिक कर देना आपको, और सिंपली जो है आपका एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेट हो जाएगा। और उसके बाद अगर मान लो कि आपको एच और एच का इश्यू आ रहा है तो आपको यहाँ पे डोमेन्स में जाना है। डोमेन्स में जाने के बाद आपको इस पे ओपन कर देना है। इसको जो है फोर्स एच रीडायरेक्ट को आपको ऑन कर देना है, ठीक है। अगर आप इसे ऑन कर देते हो तो एच और एच में कोई भी फर्क नहीं रहेगा। एच डोमेन से कोई भी अगर ओपन करता है तो भी एच पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हम कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें करने के बाद आपकी जो साइट है बिल्कुल रेडी हो जाती है काम करने के लिए। अब हमें अगर इसको लॉगिन करना है, मतलब वर्डप्रेस डैशबोर्ड पे लॉगिन करना है, तो आपके डोमेन के आगे आपको फॉरवर्ड स्लैश लगाना है और उसके बाद डब्ल्यू पी एडमिन टाइप करना है और उसके बाद आपको एंटर कर देना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपने आपको यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड आपसे मांगेगा, तो आपको यहाँ पर अपना यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है जो कि आपको मेल में मिल जाता है।
तो मैंने यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड एंटर कर दिया है, तो अब हम इस पर लॉगिन कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का हमारा डैशबोर्ड यहाँ पे देखने को आता है। तो यहाँ पर अब ये जो थीम इंस्टॉल्ड है मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये बेसिक थीम होती है 2022 की। अगर आप कभी भी वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हो या फिर WordPress hosting जब हम परचेज करते हैं तो हमें वर्डप्रेस इंस्टॉल किया हुआ मिलता है हमेशा, ठीक है। तो आपको ये वाला जो थीम है ये इंस्टॉल करा हुआ मिलेगा। अब इस थीम को मैं यहाँ पर आपको चेंज करके दिखाता हूँ कि कैसे एक वेबसाइट बनाई जाती है। तो उसके लिए हम अपीयरेंस पे जाएंगे, थीम्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऐड न्यू थीम, ठीक है। ये जो दो थीम्स हैं आप इसको चाहो तो रिमूव कर सकते हो, किसी भी थीम को क्लिक करना है और यहाँ पर डिलीट कर सकते हो। साइट का लोड जो है हमेशा आपको कम रखना है, तो इस तरीके से हम इसको डिलीट कर देंगे दोनों को। इसको हम डिलीट नहीं कर सकते क्योंकि ये ऑलरेडी यहाँ पर इंस्टॉल्ड है और एक्टिवेटेड है। तो हमें ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद हम एक थीम इंस्टॉल करेंगे, उस थीम का नाम है एस्ट्रा। एस्ट्रा हम टाइप कर लेंगे और यहाँ पर इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। अब एक्टिवेट, थीम एक्टिवेट हो चुकी है। अब हम अपने साइट को एक बार रिफ्रेश करेंगे और कुछ इस तरह की आपको थीम यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक कंप्लीट एक वेबसाइट को हमें यहाँ पर लेके आना है। अगर एक वेबसाइट अगर आप शुरू से बिल्ड करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, नहीं तो हम एक वेबसाइट को यहाँ पर लेके आएंगे, पूरे डेमो इंपोर्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद एडिट कैसे करते हैं वो मैं आपको हल्का सा हिंट दे दूंगा इस वीडियो पे। बाकी जिस तरीके का कंटेंट आपको चाहिए आप उसमें ला सकते हो। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टार्टर साइट्स पे, ठीक है। उसके बाद बिल्ड योर वेबसाइट नाउ, इस पर क्लिक करेंगे। आपको अपना वेबसाइट बिल्डर सेलेक्ट करना है, मैं एलिमेंटर सेलेक्ट करूंगा। और इसके बाद आपको देखना है कि कौन सी साइट चाहिए आपको, तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूंगा ई कॉमर्स। तो ई कॉमर्स में कौन सी साइट चाहिए, तो मैं यहाँ पर ऑर्गेनिक स्टोर इसको सेलेक्ट करूंगा।
अब साइट कुछ इस तरीके से दिखेगी जब हमारा पूरा डेमो इंपोर्ट प्रॉपरली हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लोगो वगैरह हम एंटर करना चाहते हैं तो एंटर कर सकते हैं। अगर आपका लोगो रेडी है तो आप यहीं से लोगो यहाँ अपलोड कर सकते हैं, लेकिन मेरे फिलहाल लोगो रेडी नहीं है तो मैं आपको यहाँ पे स्किप एंड कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। कलर थीम कैसा चाहिए वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो, बटन का कलर और सारा सब कुछ यहाँ से आपको सेलेक्ट कर सकते हो आप, ठीक है। जो भी कलर आपको चाहिए वो ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डिफ़ॉल्ट कलर्स लूंगा, ठीक है, और कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब आपको ये सारा डिटेल अगर आप एंटर करना चाहते हो तो कर सकते हो, रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। अगर आप एंटर करना चाहते हो कर सकते हो, मैं कुछ भी नहीं करूंगा। और इन सबको सेलेक्ट रखना है, ठीक है, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना आए, और इस पर क्लिक कर दिया। अब ये थोड़ा टाइम लगाएगा क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्लगइन्स को यहाँ पर इंपोर्ट करना होता है, बहुत सारे फॉर्म्स इंपोर्ट करना होता है, थीम इंपोर्ट करना होता है, पोस्ट, पेजेस, सारी चीजें जो है वो इंपोर्ट होगी, तो थोड़ा टाइम लगेगा इसमें। आप यूँ मान के चल सकते हो पाँच से सात मिनट लग सकते हैं। ओके, तो डेमो इंपोर्ट हो चुका है। तो अब हम अपने साइट को एक बार और फिर से रिफ्रेश करके देखेंगे। डन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा एक ई कॉमर्स साइट कुछ तीन या चार मिनट में रेडी हो चुका है। अब आपको सिर्फ करना यह है कि अगर आपके प्रोडक्ट्स, डेफिनेटली प्रोडक्ट्स अलग ही होंगे, तो आपको सिर्फ अपने प्रोडक्ट्स इमेजेस को यहाँ पर अपलोड करना है। जो भी प्राइस आप सेट करना चाहते हो वो प्राइस सेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारा जो काम रहेगा वो आपको करना है, बाकी सारा काम यहाँ पे हो गया है, ठीक है। तो हम इसको क्लोज कर लेंगे और हम फिर से डैशबोर्ड में चले जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पेजेस है, ऑल पेजेस। आपको कुछ भी अपने साइट में चेंज करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि होम पेज को आपको एडिट करना है तो एडिट विद एलिमेंटर पे क्लिक करेंगे। तो मान लो कि आपको अपने साइट पे इस इमेज को चेंज करना है तो आपको सिंपली इस इमेज पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से इस इमेज को रिमूव कर सकते हो आप, ठीक है, या फिर आप इस इमेज को डिलीट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आपको दूसरी इमेज अपलोड करवा करनी है तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और मीडिया लाइब्रेरी में अगर आपके पास कोई दूसरी इमेज है तो आप उस दूसरी इमेज को वहां पर अपलोड कर सकते हो इंस्टेड ऑफ दिस इमेज, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए मैं एक एग्जांपल के तौर पे ये वाला इमेज ले लेता हूँ, ठीक है, इंसर्ट मीडिया। तो अब आप देख सकते हो उस इमेज की जगह ये इमेज आ गई है, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि आपकी जो इमेज की साइज होगी उस साइज को आपको प्रॉपरली चेक करना है और उससे उस हिसाब से आपको सेम साइज की इमेज अपलोड करनी है। जैसे कि अगर मान लेते हैं ये, ये वाली इमेज है तो आप देख सकते हो six thirty four by five forty three pixels की ये इमेज रहती है, तो आपको इसी पिक्सल्स की एक इमेज क्रिएट करनी है और उस, उस इमेज को आप अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी इमेज चेंज, अब मान लो कि आपको टेक्स्ट चेंज करना है, ठीक है, तो आप इस टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो, जैसे बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो अब मान लो बेस्ट क्वालिटी आइटम्स करना है मुझे यहाँ पे, तो मैं इस तरीके से सिंपली इसको कर सकता हूँ। और सब होने के बाद जो कुछ भी आपको चेंज करना है, जैसे कि बटन हुआ, ठीक है, अगर आपको इस बटन का कलर पसंद नहीं आ रहा है तो बटन का कलर आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, आपको यहाँ पे आना है और यहाँ पर आके आप बटन के कलर्स को आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कलर आप सेलेक्ट करना चाहते हो सेलेक्ट कर सकते हो। सेलेक्ट हो जाए एक बार और उसके बाद आप उसको चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ब्लू सेट करना चाहता हूँ तो ब्लू सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, कोई भी टेक्स्ट आप चेंज करना चाहते हो कर सकते हो, फॉन्ट चेंज कर सकते हो। ठीक है, ये सारी चीजें जो है आप कर सकते हो। अब यहाँ पर अगर मैं कोई टेक्स्ट चेंज करना चाहता हूँ तो ये मैंने टेक्स्ट चेंज कर सकता हूँ यहाँ पे। ठीक है, और इसका फॉन्ट चेंज करना चाहता हूँ तो फॉन्ट भी चेंज हो सकता है, स्टाइल में जाना है और यहाँ पर आप इसका फॉन्ट चेंज कर, आपको दुनिया भर के फॉन्ट्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो उससे आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। और आप यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, हर एक चीज, हर एक आइटम जो आप चेंज करना चाहते हो वो सब कुछ आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। और जब सारा सब कुछ कंप्लीट हो जाए तो आपको सिंपली अपडेट पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो पहले इसका कलर ग्रीन था, अब इसका ब्लू है। तो मैं एक बार इसको अपडेट कर दूंगा। जैसे मैं इसे अपडेट कर देता हूँ उसके बाद आपको मैं साइट को रिफ्रेश करके दूंगा। देखिए अभी यहाँ पे प्रोडक्ट्स है और बटन का कलर ग्रीन है। ठीक है, तो मैं रिफ्रेश कर दूंगा इसको। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पर आइटम्स आ गया है और बटन का कलर ब्लू हो चुका है। इमेज को हमने चेंज नहीं किया था, खाली मैंने आपको बताया था कि कैसे चेंज करते हैं। ठीक है, आपको परफेक्ट साइज की इमेज सेलेक्ट करनी है और उसके बाद यहाँ पे आपको लगाना है। और इस तरीके से आप पूरे साइट की कोई भी चीज को आप एडिट कर सकते हो। ठीक है, हर एक चीज जो आप एडिट करना चाहते हो वो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। ठीक है, कुछ भी आप चेंज करना चाहते हो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और क्लिक करके आप उसको रिमूव कर सकते हो। ठीक है, जो कुछ भी आप रखना चाहते हो, अगर आप इसे इस तरीके से हटाना चाहते हो कुछ हटा सकते हो, कलर चेंज, टेक्स्ट चेंज, कुछ भी आप करना चाहते हो वो सारी चीजें आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे शॉप नाउ लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ बाय नाउ लिखा हुआ आ जाए, तो सिंपली आपने इतना सा आपने टेक्स्ट को चेंज किया है और ये काम हो गया। इतना इजी तरीके से आप इसको कर सकते हो हर एक चीज, यानी कि यहाँ तक कि ये इमेज चेंज करना चाहते हो, ठीक है, हर एक चीज आप यहाँ से एडिट कर सकते हो और आपका काम हो जाएगा। अगर मान लो कि ये वाला जो एरिया है, आप चाहते हो कि ये वाला एरिया आपको नहीं चाहिए इस साइड पर, ठीक है, कोई भी एरिया अगर आपको नहीं चाहिए तो आपको सिंपली उस एरिया को सेलेक्ट करना है और ये क्लोज बटन आ जाए, इसको क्लोज कर देना और वो एरिया गायब हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल आपको किसी चीज़ की टेंशन नहीं थी, बहुत ही ईजी है। और आपको कोई एरिया अगर ऐड करना है तो यहाँ पे सबसे लास्ट में आपको आना है, प्लस पे क्लिक करना है और आपको देखना है कितने कॉलम्स चाहिए। अगर आपको दो कॉलम्स चाहिए, तीन कॉलम्स चाहिए, जितने कॉलम आपको चाहिए सेलेक्ट करना। अगर आपको सिंगल कॉलम चाहिए, सिंगल कॉलम, मान लो कि मुझे यहाँ पे दो कॉलम चाहिए तो मैंने यहाँ पे दो कॉलम ले लिया, ठीक है। और यहाँ पे मुझे अगर कुछ ऐड करना है तो मान लो कि मुझे यहाँ चाहिए एक बटन, तो यहाँ से एक बटन ड्रैग किया और यहाँ पे ड्रॉप कर दिया और इस बटन में मुझे कुछ लिखना है, बाय नाउ, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया। और मुझे यहाँ पर भी अगर कुछ चाहिए बटन तो यहाँ पे मैं एक बटन लगा सकता हूँ, या फिर मान लो कि मैं कोई हेडिंग लिखना चाहता हूँ तो हेडिंग लगा सकता हूँ, इमेज लगाना चाहता हूँ तो इमेज लगा सकता हूँ, ठीक है। अब फिर मुझे खाली उस इमेज को सेलेक्ट करना है और सिंपली कोई भी अगर image X Y Z for example हम ये वाला ले लेते हैं और इंसर्ट मीडिया, तो वो इमेज यहाँ पे आ गई, ठीक है। इतना सिंपल होता है। अब आपको कोई भी साइज यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहते हो तो साइज आप चेंज कर सकते हो इस इमेज की, यहाँ से मीडियम, थंबनेल छोटा कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो, जैसा भी आपको चाहिए आप उस साइज का इमेज यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप कॉलम्स और रोज ऐड कर सकते हो। इस रोज का जो प्लेसमेंट है उसको चेंज कर सकते हो। आपको सिंपली इसे ड्रैग करके ऊपर ले जाना है और इसका एरिया जो है ये चेंज हो जाएगा। मतलब अगर आपको ले जाना चाहते हो आप इसको, तो आप इसको सिंपली इस सेक्शन को पूरा ऊपर ले जा सकते हो। ऊपर ले जाके आपको ड्रॉप कर देना है तो वहां पर ये सेक्शन आ जाएगा। ठीक है, तो सेक्शन अभी नीचे था, अब हम इसको बीच में ले आए। तो इस तरीके से आप सारे चेंजेस करने के बाद अपडेट पर क्लिक कर सकते हो और आप इस तरीके से अपने साइट को बिल्ड कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है कि सारी चीजें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वेबसाइट को, वहां से जाके परचेस कर सकते हो। अगर कभी कोई डिस्काउंट वगैरह चल रहा होगा तो उस, वो जो उस लिंक से आपको वो डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि इससे हमें आगे उस वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो से इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।